किट्स गार्मेंट शॉप कैसे खोलें, कैसे करें व्यापार आखिर बच्चे किसे अच्छी नहीं लगते आपको भी छोटे बच्चे बहुत पसंद होगे अलग-अलग तरह के रंग बिरंग के कपड़े पहने बच्चे हर किसी के मन को लुभाते हैं अगर आप किसी नए वेवसाई के बारे में सोच रहे हैं तो किट्स कार्मेंट शॉप खोलना आपके लिए काफी फायदे बंद होगा बच्चों के कपड़ों का बाजार बढ़ रहा है और इस बिजनेस में ग्राहकों की कोई कमी नहीं है आप भी इस एपॉर्चुनुटी को ध्यान में रखते हुए एक से चौदा वश तक के बच्चों के किट्स कार्मेंट बनाकर अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे शुरू करें अपने खुद की किट्स गार्मेंट शॉप इंवेस्मेंट, प्रॉफिट और लाइसंस की भी पूरी जानकारी इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर तबाएं कैसे करें जगा का चुनाव अपनी दुकान ऐसी जगा पर खोलें जहाँ छोटे बच्चे जादा हों जैसे कि किस स्कूल के आसपास शेहर में अलग-अलग शेत्रों में काई कॉलोनीज बनी होती हैं आप खोद उस कॉलोनी को देखकर अंदाजा लगा सकते हैं किस कॉलोनी में रहने वाले लोगों में बुज़र्ग की संख्या जादा है या फिर बच्चों की संख्या जादा है आपको लगभग 100 से 200 स्क्वार फिट की एक दुकान की ज़रूरत पड़ेगी कैसे चुने अच्छा डिस्रिब्यूटर आप किसी बड़ी कमपनी से एक एजनसी के तौर पर जोड सकते हैं आप किसी होलसेलर से समान मगा सकते हैं सीधे कमपनी से एजनसी के तौर पर जोडने के लिए आपको उस कमपनी की मांगों को पूरा करना होगा किन-किन जरूरी लाइसेंस की आविशक्ता होती है किसी भी बिजनस को शुरू करने के लिए लाइसेंस की जरूरत होती है इस बिजनस के लिए लोकल म्यूंसिबिलिटी से ट्रेड लाइसेंस जारी करपाना होगा इसके अलावा Goods Service Tax के लिए Registration कर पाना होगा Kids Garment Shop के लिए आपको बहुत ज़ादा पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं होती है इस Business को शुरू करने में लगभग 3-4 लाग तक का Investment करना होगा Fashion, कपनों की Quality और Variety के हिसाब से आपका Investment बढ़ भी सकता है मुनाफ़ इस बात पर निर्भर करता है कि आप कितना खर्च करना चाहते है मुनाफ़ इस बात पर निर्भर करता है कि बिक्री कितनी होगी ये कम ज्यादा भी हो सकती है लेकिन फिर भी एक अनुमान लगाएं तो आप आसानी से महीने का लगभग 40-50,000 रुपे तक मुनाफ़ा कमा अपाएंगे मार्केटिंग कैसे करें? शुरुआत में कॉम्पेटिशन से उबरने के लिए आपको एक अच्छी मार्केटिंग स्ट्राटिजी की जरूरत होगी आज के समय में डिजिटल मार्केटिंग मार्केटिंग का सबसे अच्छा तरीका है इसके लिए आप चाहें तो खुद का वेब पेच बना कर उसे मेंटेन कर सकते हैं और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे फेस्बुक, इंस्टाग्राम आधिकाब भी इस्तमाल कर सकते हैं जब भी कोई नया स्टॉक आता है या कोई ओफर हो तो अपने रेगुलर ग्राहकों को इसके बारे में जरूर बताएं इससे सेल बरती है आप चाहें तो इसके पैमफलिट भी बढ़बा सकते हैं जिससे लोगों को आपके बिजनेस के बारे में जानकारी मिलेगी जब आपका बिजनेस नया होता है तो आप ओफर्स देकर अपने बिजनेस की मार्केटिंग कर सकते हैं अगर आप अपने कस्टमर्स का सही से ध्यान रखते हैं और उसे खुश करने में सफल होते हैं तो वो आपकी और आपके business की mouth publicity भी करता है और अपने साथ साथ दूसरे लोगों को भी आप तक लाता है आज के लिए बस इतना ही ये थी Kids Garmin Shop खुलने की पूरी जानकारी तो आज ही शुरू करें अपना खुद का business और अच्छा मुनाफ़ा कमाए अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर करें और ऐसे और business ideas के लिए comment करके हमें ज़रूर बताएं Okay Credit, business okay है